नमस्कार दोस्तों, फ़र्स्ट ईयर की क्लास में आपका फिर से स्वागत है। वर्कशॉप कैलकुलेशंस एंड साइंस की क्लास जिसमें चल रहा था कार्य शक्ति और ऊर्जा, जिसका पार्ट आज टू है। जैसे कि मैंने आपको बोला था कि पार्ट वन में कि जो भी अब सवाल टाइप जो क्वेश्चंस बचे हैं जिनको अपन को हल के द्वारा करना पड़ेगा, वह क्वेश्चंस आज मैं करवाने वाला हूँ। जो कि सभी क्वेश्चंस मैंने इस प्रकार से तैयार किए हैं जो आपके पहले एग्ज़ामों में आ चुके हैं। जिस प्रकार से आप देख सकते हो मैंने सभी के वर्ष लिखे हुए हैं, कौन कौन सा किस किस वर्ष आया। देखिए एन सी वी टी 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है, ये एन सी वी टी 2014 में आया हुआ है, यह 2014 में आया हुआ है। इसी प्रकार मैंने सभी क्वेश्चंस बनाए हैं, तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस किस प्रकार से क्वेश्चंस आते हैं। तो आते हैं अपन सबसे पहले वाला क्वेश्चंस पर कि पहला क्वेश्चंस आपके लिए क्या है। देखिए पहला क्वेश्चंस दिया है जीरो दशमलव दो के जी द्रव्यमान की एक गेंद की चाल तीस मीटर प्रति सेकंड है, इसकी गतिज ऊर्जा ज्ञात करो। देखिए गतिज ऊर्जा का जो सूत्र है, गतिज ऊर्जा का जो सूत्र है वह इसमें लगाना होगा। देखिए सबसे पहले अपन को इसमें ये लिख लेते हैं जो एक क्वेश्चन में दिए हैं, द्रव्यमान यानी कि m बराबर यानी कि क्या होता है, द्रव्यमान जो दिया है जीरो दशमलव दो के जी, ठीक है। इसी के साथ गेंद की चाल, चाल दी है गति वह दी है तीस मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। इसी की गतिज ऊर्जा अपन को ज्ञात करनी है, ठीक है। गतिज ऊर्जा अपन को क्या करनी है, ज्ञात करनी है। अब देखिए गतिज ऊर्जा का जो सूत्र है वह है एक बटे दो एम जी, सॉरी जी नहीं है, वी, वी स्क्वायर, ठीक है। एम यानी कि द्रव्यमान होता है, वी यानी कि वेग होता है, यह आपको पता होगा, वो मैंने बताया भी है पिछले वाले पार्ट फर्स्ट में, तो उसको जरूर देखिए। और गतिज ऊर्जा को अपन काइनेटिक एनर्जी भी बोलते हैं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अब देखिए सूत्र में रखेंगे मान, तो एक बट्टे दो, ठीक है, इंटू द्रव्यमान क्या दिया है एम बराबर जीरो दशमलव दो, ठीक है, और इसी के साथ इंटू वर्ग स्क्वायर दिया है ना चाल, ठीक है, तो इसको अपन रखेंगे तीस इंटू तीस। वेग है चाल यानी कि वेगी है मीटर प्रति सेकंड, इसका मात्रक होता है वेग का, ठीक है। तो तीस और ये स्क्वायर दिया है यानी कि डबल रखना पड़ेगा, ठीक है। अब इसको हल करने पर दो से ये कट जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो दस बच रहा है ना, ये दशमलव को हटा के यहाँ पर जीरो, फिर दो से ये दो कट गया, ठीक है। तो इस दस से अपन एक जीरो काट सकते हैं और तीन को तीस से गुणा करेंगे तो क्या आ जाएगा नब्बे, ठीक है। तो ये नब्बे क्या आ जाएगा अपना आंसर, जूल आ जाएगा, ठीक है। तो जो है कहाँ दिया है ये सी वाला, सी वाला अपना आंसर सही हो जाएगा। अगर समझ में नहीं आया हो तो वीडियो को रिवाइज कर कर ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैंने पूरी मेहनत की है क्वेश्चंस तैयार करने में आपके लिए। तो आप भी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, तभी फ़ायदा होगा, आपका भी फ़ायदा होगा और मुझे भी आपकी जो एग्ज़ाम में कुछ नंबर आप पालोगे तो मेरा भी दिल खुश हो जाएगा, ठीक है। तो ज़रूर ध्यान से वीडियो देखते रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका वन के जी की वस्तु, वन के जी यानी कि द्रव्यमान हो गया ना, पाँच मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यदि गुरुत्वीय त्वरण दस मीटर प्रति सेकंड हो तो वस्तु की स्थितिज ऊर्जा ज्ञात कीजिए। इसमें स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करनी है अपन को, तो पहले रखेंगे एम यानी कि द्रव्यमान, एम यानी कि द्रव्यमान होगा तो द्रव्यमान है वन के जी, ठीक है। इसके साथ यहाँ पर जो ये मीटर दिया है वह क्या होता है, यहाँ दिया है ऊंचाई, तो यह क्या होता है ऊंचाई यानी कि हाइट बोल सकते हैं इसको अपन, पाँच मीटर, ठीक है। और इसके साथ यदि गुरुत्वीय त्वरण दस मीटर प्रति सेकंड हो, गुरुत्वीय त्वरण यानी कि जी बराबर दस मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। तो अब स्थितिज ऊर्जा ज्ञात करनी है अपन को, तो स्थितिज ऊर्जा को अपन पीई भी बोल सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा पीई भी बोल सकते हैं। पीई का मतलब मैं पूरा बता देता हूँ आपको, जो कि पोटेंशियल एनर्जी, ठीक है। अब देखिए इसका जो सूत्र है वह है एम जी एच ओनली, यही सूत्र है, यही आपको याद रखना है, ठीक है। एम का मतलब द्रव्यमान, जी का मतलब गुरुत्वीय त्वरण और एच का मतलब हाइट, इसका मान इसमें रख देंगे। एम यानी कि द्रव्यमान एक के जी है तो एक रख दिया इंटू दस मीटर प्रति सेकंड जो गुरुत्वीय त्वरण यहाँ पर दिया है इंटू पाँच मीटर हाइट दी है, तो ये पाँच सभी को इंटू करने पर क्या जाएगा, पचास जूल आ जाएगा, ठीक है। तो यही अपना आंसर होगा। ऑप्शंस में देखते हैं तो अपना बी वाला ही सही हो जाएगा। चलो अगले क्वेश्चन क्वेश्चंस पर आते हैं। अगला क्वेश्चन है एक तीन सौ बीस, एक तीन सौ बीस मीटर गहरी खान में, खान से 250 टन कोयला प्रति 30 मिनट उठाने वाली मोटर की एचपी ज्ञात कीजिए। मोटर की दक्षता है जीरो दशमलव आठ, ठीक है। तो देखिए इसके जो है वह रखते हैं, तो ये खाई की गहराई, तो खाई की गहराई दी है सबसे पहले खान की गहराई, तो खान की गहराई कितनी दी है, 320 मीटर, ठीक है। इसके साथ आगे देखते हैं, तो आगे दिया है उठाया गया कोयला, उठाया गया है ना, उठाया गया कोयला जो कि है 220 टन, दो सौ सॉरी दो सौ पचास टन। अगर इसको केजी में करें तो केजी में, क्योंकि केजी की आवश्यकता पड़ेगी अपन को, टन थोड़ी लगेगा वहाँ सूत्र में, ठीक है। तो इसको केजी में बदलने के लिए 1000 से गुणा कर दिया, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आगे है मोटर की दक्षता, है ना, तो मोटर की दक्षता बराबर दी है जीरो दशमलव आठ, ठीक है। इसको नियतांक भी बोल सकते हैं अपन। और आगे अपन को जो ज्ञात करना है वह है एचपी, ठीक है। अब देखिए, देखिए एक होता है, देखिए जो इसमें काम किया गया है, है ना, तो कृत कार्य क्या है, कार्य जिसका सूत्र होता है भार इंटू दूरी, ठीक है, जिसको अपन इससे भी डिनोट कर सकते हैं डब्ल्यू इंटू एच। तो ये जो कार्य है, कार्य, कार्य क्या है, 250 टन कोयला, कार्य उठाया गया कोयला है ना, ये कार्य है। तो क्या होगा, 250 इंटू हजार भी है साथ में, और ऊंचाई कितनी है 320, अपन ने यह लिख ली खान की गहराई, यानी कि ऊंचाई भी वही होगी गहराई भी होगी, है ना। तो 320 इसको अपन ये लिख सकते हैं किग्रा प्रति मीटर, क्योंकि दोनों आ गया ना, द्रव्यमान भी आ गया इसमें, वर्क भी आ गया और मीटर भी आ गया ऊंचाई, ठीक है।
तो अब लिखेंगे अपन शक्ति बराबर, देखिए कृत कार्य किया गया कार्य है ना, बटे समय, ठीक है। तो बराबर रखेंगे तो कृत कार्य क्या है ये सभी टोटल, तो इसको फिर से रख देते दो सौ पचास इंटू एक हज़ार इंटू तीन सौ बीस बट्टे में। अब देखिए समय, समय कितना लगा, समय नहीं लिखा यहाँ पर, देखिए तीस मिनट है ना, समय यह लिख देता हूँ मैं, समय तीस मिनट, इतने से माल को निकालने के प्रति तीस मिनट लगा है ना प्रति टन, ठीक है। तो अब यहाँ पर लिख देंगे अपन तीस इंटू, यहाँ पर रखेंगे ये जो है ना एफिशिएंसी यानी दक्षता, वह है जीरो दशमलव आठ इंटू यह सूत्र के हिसाब से अपन को पैंतालीस सौ रखना पड़ेगा, ठीक है, ये सभी में रखा है। अब इसको हल कर लेंगे अपन, डायरेक्ट हल कर सकते हैं, इसको इससे काट सकते हैं और यहाँ से एक जीरो हटाएंगे तो ऊपर इंटू दस लगा सकते हैं, इससे ये काट सकते हैं, इससे कट जाएगा पाँच से ये पाँच बार कट जाएगा और ये नौ बार कट जाएगा, ठीक है। आठ से कट जाएगा चार बार, आठ चौक बत्तीस, ठीक है। अब बच गया अपने पास क्या, पाँच चौक बीस है ना, पाँच चौक बीस और ये तीनों जीरो, ठीक है। और नौ तीय सत्ताईस, अब इसका भाग दे दीजिए, सत्ताईस का भाग दोगे तो सात बार जाएगा शायद, है ना। तो यह चार जीरो मैंने कर लिया है, तो आप है ना इसको आप भी कर सकते हो डायरेक्ट, है ना, गुणा कर लेना। वैसे वहाँ पर एग्ज़ाम में आपको कैलकुलेटर अलाउ है, ठीक है, तो टेंशन वाली बात नहीं होनी चाहिए यहाँ पर, ठीक है। तो यह कहाँ ऑप्शन, ऑप्शन में है अपने चौहत्तर सात सौ चालीस दशमलव सात चार आया है, तो चौहत्तर सात सौ चालीस ही है ना। तो देखिए मैंने यहाँ पर जो डायरेक्ट किया है इससे कोई गलतफहमी मत ले आना, क्योंकि बच्चे बहुत सारे क्या है गलतफहमी ले आते हैं कि डायरेक्ट कर दिया, तो वो क्या होता है कि समय के हिसाब से मैंने क्या डायरेक्ट कर दिया, वो आप भी कर सकते हो, ठीक है। तो इतना लोड मत लिया करो, कुछ क्या है कि लोड लेने लग जाते हैं बच्चे।
अगला क्वेश्चन है आपके सामने, एक वस्तु पाँच सेकंड में बीस जूल कार्य करती है, इसकी शक्ति क्या है? देखिए शक्ति का मैं यही बता देता हूँ, इसमें इतना सा सवाल है। शक्ति का जो सूत्र है वह है P बराबर W बटा टी। देखिए क्योंकि यहाँ पर क्या दिया है, एक वस्तु पाँच सेकंड, सेकंड यानी कि समय, समय दिया है इसमें पाँच सेकंड, ठीक है, और कार्य यानी कि वर्क जूल दिया है ना, तो वर्क यानी कि कितना दिया है बीस, ठीक है, तो W ऊपर यानी कि बीस बटे पाँच है ना, T यानी कि पाँच और वर्क यानी कि बीस, ठीक है, इससे कटेगा कितनी बार, चार बार, पाँच चौक बीस, यानी कि चार वाट अपना आंसर हो जाएगा, ठीक है। जाहिर है कि आपको बहुत अच्छी तरीके से क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे, आ रहे हैं तो भाइयों वीडियो को लाइक कर दीजिए यार, लाइक ज़रूर कर दिया करो, या आपको पसंद आ रहा हो तो डिसलाइक कर दो, लेकिन कुछ तो क्या करो, ठीक है। अब देखो शक्ति की यूनिट होती है, शक्ति की यूनिट होती है, एन सी वी टी 2018 में पूछा गया है और 2019 में भी पूछा गया है इसी प्रकार का एक क्वेश्चन, ठीक, ठीक है। वह है एनर्जी मीटर की, तो एनर्जी मीटर का किलो वाट हावर होता है, ध्यान रखिएगा एनर्जी मीटर का। और यहाँ पर पूछा है आपसे ओनली शक्ति की यूनिट, तो शक्ति की यूनिट होती है किलो वाट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि यदि एक पंप 45 मीटर की ऊंचाई तक प्रति मिनट 1000 लीटर पानी उठाता है तो पंप का हॉर्स पावर होगा। देखिए जो जितना लीटर पानी यानी कि जो एम है, जो कि आरोपित बल है, वह क्या है, 1000 है, यानी कि इसको अपन आरोपित बल भी बोल सकते हैं ना, आरोपित बल, तो 1000 लीटर, ठीक है। और इसी के साथ यहाँ पर देखिए यदि ऊंचाई 45 मीटर की ऊंचाई यानी कि ऊंचाई जो दी है, एस भी बोल सकते हैं इसको, एस से भी डिनोट किया जाता है, है ना, तो 45 मीटर, ठीक है। और हॉर्स पावर अपन को ज्ञात करनी है, इसका जो सूत्र होता है ना हॉर्स पावर का, देखिए ये होता है, ध्यान रखिएगा, एच पी बराबर के जी यानी किलोग्राम में आरोपित बल, ठीक है। और ये होता है मीटर में विस्थापन, ध्यान रखिएगा, पिचहत्तर इंटू सेकंड में समय, ठीक है। केजी में आरोपित बल कितना है, एक हज़ार इंटू मीटर में विस्थापन कितना है, पैंतालीस, ठीक है, और बटे में पिचहत्तर, और सेकंड में समय, यानी कि समय जो दिया था ना, इसमें मैंने लिखा नहीं, यहाँ पर यहाँ लिख देता हूँ, समय था एक मिनट, ठीक है। एक मिनट यानी कि सेकंड बराबर कितना हो जाएगा, साठ सेकंड, एक मिनट है तो साठ सेकंड हो जाएगा, यानी कि अपन को यहाँ पर सेकंड में समय चाहिए था, मिनट में दिया था। देखिए यहाँ पर देखिए प्रति मिनट है ना, तो यहाँ प्रति मिनट यानी कि साठ, ठीक है। स्क्रॉल करेंगे अपन तो जीरो से ये जीरो कट, पच्चीस से तीन बार, और ये कितनी बार कटेगा, चार बार, और ये कितनी बार कट जाएगा, तीन से, तो एक तीन तीन पाँच तीन पंद्रह, छः से ये तीन बार कटेगा, और ये कितनी बार कटेगा, यानी कि दो से काट रहे हैं इसको, है ना, छः को, तो तीन बार, और ये कितनी बार कटेगा, दो बार, ठीक है, और इससे ये कट गया पाँच बार, ये दोनों गुणा होंगे तो कितना जाएगा, दस एच पी, ठीक है। तो दस एच पी ये रहा, यही अपना आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन से आपके सामने सातवां, वन के जी मीटर कार्य करने के लिए एक के जी के लिए एक के जी का बल लगाया जाता है, तो तय की गई दूरी, अपन को दूरी याद करनी है, और दिया क्या है, कार्य, देखिए कार्य क्या दिया है, दस के जी मीटर कार्य करने के लिए वन के जी के लिए, तो दस मीटर कार्य है ना, तो इसको अपन डब्ल्यू लिखेंगे, जो क्या है दस किलोग्राम मीटर, या इसको जूल भी बोल सकते हैं ना, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसी के साथ आगे दिया है अपन को जो कि बल वन के जी बल है ना, तो बल को अपन एफ से डिनोट कर सकते हैं, ठीक है। तो वन एक है ना, न्यूटन भी बोल सकते हैं, ठीक है। आगे जो दिया है, अब अपन को दूरी यानी कि एस ज्ञात करना है, भी इसका जो सूत्र है वह आपको पता होगा कि W बराबर F इंटू एस। देखिए जो मोस्ट इम्पोर्टेंट सूत्र हैं उन्हीं से रिलेटेड मैंने सभी क्वेश्चन करवा दिए हैं, ठीक है। तो ज़्यादा टेंशन लेने वाली आपको बात, टेंशन लेने वाली बात नहीं है, बहुत ही नॉर्मल तरीके के क्वेश्चंस आते हैं फ़र्स्ट ईयर में। सेकंड ईयर वालों के लिए ज़रूर लोड रहता है, लेकिन फ़र्स्ट ईयर में बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आएंगे। ऐसे क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिले, ऐसे क्वेश्चन ही आपको देखने को मिलेंगे, वहाँ पर ज़्यादा भारी क्वेश्चंस आने की कोई संभावना नहीं रहती। 2019 का तो मैं आपको बताऊं कि 2019 के जो फ़र्स्ट ईयर का एग्ज़ाम हुआ था, क्योंकि यहाँ पर इसका तो सभी ट्रेडों के लिए सेम ही होता है, दो जो पेपर हुआ था ना उसमें एक दो ही सवाल आए होंगे, एक दो सवाल भी ज़्यादा बता दिए मैंने, एक आध सवाल आया होगा और बाकी तो सभी इसी तरीके से है। कैसे देखिए, जैसे कि यह है शक्ति की यूनिट होती है, पहले आते थे 2018 में 17 में, लेकिन 2019 में तो ऐसा पेपर आया जिसमें पेन भी नहीं चलाना था, डायरेक्ट गोले करने थे, बस यही था। तो आप इतना लोड ना ले, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, आपका ज़रूर अच्छी प्रकार से आप क्लियर हो जाओगे, ठीक है। तो लेकिन इतना तो करना पड़ेगा, इतना तो टेंशन भी थोड़ी लेनी पड़ेगी, ज़्यादा तो नहीं, लेकिन इतना तो करना पड़ेगा मेरे दोस्तों। इसको आप वीडियो को देखिएगा और सभी जितने मैंने क्वेश्चंस बताए हैं वो तो करने ही पड़ेंगे, उतने तो आपको आपको आने ही चाहिए, तभी ही बात बनेगी, वरना तो फिर यानी कि लोड भी लेना है लेकिन इतना नहीं लेना है, ठीक है। तो W बराबर कितना है 10, ठीक है। F बराबर दिया है 1 और S, S बराबर अपन को ज्ञात करना है, एक इधर आ जाएगा बटे में तो भी क्या आएगा आंसर वही आएगा, 10 ही आएगा S बराबर भी, ठीक है। तो क्या हो जाएगा 10 मीटर हो जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन से आपका ऊष्मा के संचरण की विधि है। ऊष्मा के संचरण की जो विधि है, देखिए कंडक्शन, कंडक्शन यानी होता है चालन, कनेक्शन यानी होता है संवहन, ठीक है, और रेडिएशन यानी होता है विकिरण, है ना। तो यह ऊष्मा के संचरण की जो विधि है क्या, इन कंडक्शन, कनेक्शन, रेडिएशन या ये सभी, तो ये सभी होगा क्योंकि रेडिएशन द्वारा भी ऊष्मा एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है, ठीक है। यानी कि जैसे कि सूर्य की किरणें, ठीक है, आती है कि नहीं आती, वो भी ऊष्मा प्रदान करती है। कनेक्शन यानी कि कोई जैसे कि अपन लोहे का कोई अपन ने पतीला या कोई भी जैसे कि चूल्हे पे चढ़ा हुआ भगोना ही मान लो, उसको अपन उठाते हैं तो अनुभव होता कि नहीं होता? वो तो अग्नि से टच नहीं है, लेकिन टच क्या है उसका, पेंदा टच है, लेकिन ऊपर भी उसमें आती है, वही कनेक्शन है, है ना। और कंडक्शन जिसमें वो चालन करता है, वही चीज़ है, ठीक है, ये ध्यान रखना। अगले क्वेश्चन से अपना, तो इसमें ये सभी सही हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन से कि जब कोई लोड सत्रह दशमलव पाँच के जी है और उसे पाँच मीटर उठाया जाए तो किए गए कार्य को जूल में बताओ। जूल में बताना है लोड यानी कि लोड यानी कि द्रव्यमान जो है सत्रह दशमलव पाँच के जी, ठीक है। और एस यानी कि मीटर, मीटर दिया ना, उठाया गया हो तो यानी कि उसे पाँच मीटर उठाया गया हो, यानी कि एस बराबर विस्थापन है पाँच मीटर, ठीक है। अपन को ज्ञात करना है कार्य वर्क, ठीक है, ठीक। तो वर्क का जो फॉर्मूला है अभी भी अभी लिखा था मैंने कुछ समय पहले, क्या लिखा था, जो लिखा था मैंने एफ ए इन टू एस, ये लिखा था ना। लेकिन यहाँ पर अपन को बल नहीं दिया है, द्रव्यमान दिया है, तो एफ बराबर क्या होता है, एम जी होता है, ध्यान रखना। फोकस बराबर बल बराबर क्या होता है, द्रव्यमान गुरुत्वीय त्वरण। तो अपन डब्ल्यू बराबर अपन को ज्ञात करना है, एफ बराबर एम जी होता है, तो यहाँ पर अपन ये लिख सकते हैं एफ की जगह एम जी और ये एस है तो एस, ठीक है। अब अपन आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ेंगे तो एम यानी कि द्रव्यमान दिया है सत्रह दशमलव पाँच, ठीक है, और जी यानी कि गुरुत्वीय त्वरण जो अपन को याद होना चाहिए, जी का मान जो होता है ना अपना गुरुत्व, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, यह भी ध्यान रखिएगा क्योंकि यह भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे एग्जाम में कि गुरुत्वीय त्वरण का मान क्या होता है, तो नौ दशमलव आठ एक जूल होता है, ठीक है, यह आप जरूर ध्यान रखिएगा, ठीक। इसके साथ इसमें भी क्या होता है कि ए पी एस में पूछ ले तो तीन, ये तो एम के एस की बात है, ए पी एस में पूछ लेना तो तीन दो दो फुट पौंडल होता है, ठीक है। नौ आठ एक होता है सी जी एस में, ठीक है, नौ आठ एक, ये ध्यान रखना है, तो नॉर्मल बात है, ज़्यादातर नहीं पूछता, लेकिन एम के एस का ध्यान रखिएगा आप, तो यही काम आता है। तो यहाँ रखेंगे अपन मान, देखिए यहाँ पर रखा अपन ने एम का तो सत्रह दशमलव पाँच, ठीक है, और जी का रखेंगे अपन नौ दशमलव आठ एक इंटू एस का रखेंगे पाँच, ठीक है। इन सभी को जब आप गुणा कर दोगे ना तो आपका आंसर आ जाएगा नौ सॉरी आठ आठ पाँच सात पॉइंट पाँच जी, ठीक है, यह आंसर आ जाएगा, कर लेना आप, ठीक है, इसमें कोई गुणा करने वाली कोई बड़ी बात नहीं है, कर लेना, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। आपका जो कार्य शक्ति और ऊर्जा से जितने क्वेश्चंस बनते थे वह मैंने सारे करवा दिए हैं, ठीक है। तो आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है, अगर आपने ढंग से वीडियो देखा हुआ और रेगुलर बने रहिए, ठीक है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों को भी, अगर कोई दोस्त हो आपके और इसी के साथ कोई ग्रुप हो आपके पास तो उसमें ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि मुझे आपका जो प्यार मिलेगा उससे मुझे खुशी होगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, हमें दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।